जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों। तो आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ क्लास नाइन्थ NCERT का चैप्टर नंबर फाइव, जो कि BIOLOGY सेक्शन से बिलोंग करता है और इसका नाम है the fundamental unit of life, that is cell. तो हम बेसिकली एक एक लाइन को रीड करेंगे और उसके मतलब को समझेंगे और NCERT को डिकोड करेंगे, ठीक है। मैं आपको एक एक लाइन समझाऊंगा इसकी। और ना हमेशा याद रखो कि आप जो भी चीज़ पढ़ते हो उसको समझने पे फोकस करो, उसको रटने पे फोकस मत करो। और जो भी चीज़ पढ़ो ये सोच के पढ़ो कि ये मेरे काम में आएगी और आगे जाके पक्का ही ये आपके काम में आएगा, ठीक है। कुछ भी आप पढ़ोगे वो वेस्ट नहीं होगा। तो हम स्टार्ट करते हैं chapter number five, the fundamental unit of life. While examining a thin clock, thin slice of cork, Robert Hooke saw that the cork resembled the structure of honeycomb consisting of many little compartments. Cork. अच्छा देखिए, सबसे पहले तो जो हमारी बुक कहती है उसके पहली जो दो लाइनों में वो ये बोलती है कि जब रॉबर्ट हुक नाम के एक साइंटिस्ट थे, वो एग्जामिन कर रहे थे एक थिन स्लाइस ऑफ कॉर्क को, ठीक है। तो उनको क्या मिला, हनी कॉम जैसा स्ट्रक्चर मिला। कॉर्क क्या होता है, बेसिकली सेकेंडरी ग्रोथ होती है। आपने जो प्लांट का तना देखा होगा, ट्री का तना देखा होगा, बहुत बड़ा होता है, बहुत मोटा होता है। तो जब आप उसको ही बाहर का एरिया आप उसको ही काट के निकालते हैं तो उससे जो चीज़ मिलती है वो कॉर्क। जब आप उसकी थिन स्लाइस काट के माइक्रोस्कोप के नीचे देखा, देखेंगे तो आपको क्या दिखेगा, हनी कॉम लाइक स्ट्रक्चर। और ये सबसे पहली बार किसने देखा था, रॉबर्ट हुक ने देखा था। Cork is a substance which comes from the bark of a tree. लिखा हुआ है यहाँ पे कि कॉर्क कहाँ से मिलता है, बार्क ऑफ द ट्री से मिलता है। This was in the year 1665। और बेसिकली रॉबर्ट हुक ने cell को कब देखा था, ईयर 1665। बेसिकली उसने इन कंपार्टमेंट्स को ऑब्जर्व किया था, हनी कॉम लाइक लिटिल कंपार्टमेंट्स को, ठीक है। When Hooke made this chance observation through a self design microscope, और जिस माइक्रोस्कोप से रॉबर्ट हुक ने ये देखा था वो भी उन्होंने खुद ही बनाया था। और आपको पता है, एक चीज़ और बता देता हूँ यहाँ पे एक्स्ट्रा, जो कि आपको पता होनी चाहिए कि रॉबर्ट हुक ने ये जो इन्फॉर्मेशन थी और साथ में वो हनी कॉम वाली जो फ़ोटो थी जो उनको दिखी थी, तब तो इतने एडवांस कैमरा नहीं थे कि वो माइक्रोस्कोप से फ़ोटो खींच सकते हैं, तो उन्होंने ड्रॉ की थी वो इमेज। और उन्होंने जो ड्रॉ करी थी वो इमेज और उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन लिखी थी वो अपनी बुक माइक्रोग्राफिया में पब्लिश कराई थी, ठीक है। याद रखना आप, कौन सी बुक थी, माइक्रोग्राफिया। अच्छा, और Robert Hooke called these boxes cells, और रॉबर्ट हुक ने उन बॉक्सेस को नाम क्या दिया, cell. और बेसिकली लैटिन में cell का मतलब क्या होता है, लिटिल रूम, ठीक है। ये बात आपको पता होनी चाहिए कि ले-, कि लैटिन में, लैटिन एक लैंग्वेज होती है और उसमें cell का मतलब क्या होता है, लिटिल रूम। और आपको पता है जो लैटिन है वो डेड लैंग्वेज कहलाती है। बेसिकली जो लैटिन है अब उसको यूज़ नहीं किया जाता, अब उसमें नए नए वर्ड्स नहीं खोजे जा रहे हैं, अब वो ख़त्म हो चुकी है, उसको कोई बोलता भी नहीं है।
तो इसीलिए उसको डेड लैंग्वेज भी बोलते हैं लैटिन को। उसका BIOLOGY में बहुत बड़ा रोल है। जब आप हायर क्लासेस में जाएंगे तब आ, और अभी हायर क्लासेस में भी आपको देखने को मिलेगा। साथ ही जब अभी आप क्लासिफिकेशन वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो जब उसमें साइंटिफिक नेम पढ़ेंगे ना आप ऑर्गेनिजम्स के, तो उनको जिन लैंग्वेज में दिया गया है वो लैंग्वेज कौन सी है? लैटिन। बेसिकली साइंटिफ साइंटिफिक नेम को देने वाली लैंग्वेज कौन सी है? लैटिन। क्योंकि इसमें तरक्की और आगे हो नहीं रही है तो नए नए वर्ड्स खोजे नहीं जाएंगे, तो जो एक बार नेम दे दिया गया वो बदलेगा नहीं, दैट्स वाई लैटिन। ठीक है, अब वो बात की बात है, वो हम बाद में कभी देखेंगे। बट चलिए अभी हम कहाँ पे थे वहाँ से वापस से स्टार्ट करते हैं। तो आपको अभी तक जो भी हमने पढ़ा उसमें आपको क्या समझ में आया, 1665 का ईयर था। रॉबर्ट हुक साहब ने थिन हनी, एक थिन स्लाइस लिया था कॉर्क का। कॉर्क कहाँ से मिलता है? बार्क ऑफ द ट्री से मिलता है। और उसमें उन्होंने क्या देखे थे? हनी कॉम लाइक स्ट्रक्चर। ठीक है, This may seem to be very small and insignificant incident, but it is very important in history of science. ये हमको सुनने में तो बहुत अजीब सा और बहुत छोटा सा इंसिडेंट लगता है कि क्या हुआ, मतलब स्लाइस के नीचे देख ही तो लिए ना रॉबर्ट हुक ने कॉर्क को, ठीक है, कौन सा क्या बड़ा काम कर दिया, मैं होता तो मैं भी देख लेता। बट ये जो इंसिडेंट हुआ था ये बहुत इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री ऑफ साइंस के लिए। This was the very first time that someone had observed that living things appear to consist of separate units. ये पहली बार था जब किसी इंसान ने ये देखा था कि जो लिविंग बीइंग्स होते हैं वो भी लिविंग थिंग्स जो होती हैं वो बेसिकली किससे मिलके बनी होती हैं, अलग-अलग यूनिट से मिलके बनी होती हैं। ठीक है, चैप्टर नंबर 4 में आपने स्ट्रक्चर ऑफ एटम में ये तो देख लिया होगा कि जो हमारी नॉन लिविंग थिंग्स हैं या कोई भी चीज़ है वो किससे मिलके बनी हुई है, एटम से। एटम्स कहते हैं यूनिट से। और यहाँ पे वो चीज़ क्या बोली रॉबर्ट हुक ने, मतलब ये खोज लिया कि जो छोटी छोटी यूनिट्स थी वो क्या थी, सेल्स थी। The use of word cell to describe these unit is being used till this day in biology. और जो रॉबर्ट हुक साहब ने 1665 में वर्ड यूज़ किया था सेल, वो आज तक हम लोग BIOLOGY में यूज़ कर रहे हैं। सोचो कितना इंपॉर्टेंट है। Let us find out about cells. अब हम क्या करते हैं, सेल्स के बारे में और जानते हैं। अब इसमें जो 5.1 आपका टॉपिक है, what are living organisms made up of. Basically living organisms किससे बने हुए हैं। तो activity, let us take a small piece from a onion bulb. Onion मतलब बेसिकली अनियन का हम, मैं आपको सीधे सिंपल सी भाषा में बता देता हूँ हमें करना क्या है। बेसिकली जब हम क्या करते हैं, अनियन लेते हैं और अनियन की जो बाहर का छिलका निकालते हैं, ठीक है, बहुत ही पतला सा एक छिलका निकालते हैं हम उसका, तब हमको क्या मिलता है, और हम उसको माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं, तब हमको ऐसी ये इमेज दिखती है, ठीक है। और आप बोलोगे कि सर ये ब्लू ब्लू क्यों दिख रहा है, बेसिकली ये स्टेन के कारण दिख रहा है, ठीक है। स्टेन क्या होता है, स्टेन आप ऐसा समझ सकते हो जो लिविंग, लिविंग ऑर्गेनलीज को कलर करने के लिए चीज़ें यूज़ होती हैं, लिविंग सब्सटेंस को कलर करने के लिए जो चीज़ें यूज़ होती हैं वो कहलाती हैं स्टेन, ठीक है, ओके।
अच्छा, तो let us take a small piece from an onion bulb with the help of a pair of forceps. Forceps की मदद से आप क्या करेंगे, can peel off the skin called epidermis. जो स्किन होती है अनियन की सबसे बाहर वाली, उसको हम क्या बोलते हैं, epidermis. From the concave side inner layer, basically concave side से जब देखते तो इनर लेयर, जब आप अनियन कैसा रहता है, ऐसा रहता है बल्ब जैसा, तो अनियन का जो बल्ब रहता है वो ऐसा रहता है। तो बेसिकली आप जब बाहर से स्किन निकालेंगे आप, तो जब उसको इनर साइड से देखेंगे, ये, ये वाली साइड से, ठीक है। This layer can be put immediately in a watch glass containing water, और इसको हम वॉच ग्लास में रख देंगे जिसमें पानी भरा हुआ है। This will prevent the peel from getting folded और गेटिंग ड्राई। बेसिकली अगर उसमें वाटर प्रॉपर आप मॉइस्चर उसको प्रोवाइड करेंगे, पानी उसको मॉइस्चर प्रोवाइड करेंगे, जिसके कारण वो ड्राई ना हो। What do you, what do we do with this peel? अब हम पील के साथ क्या करेंगे, let us take a glass, glass slide, put a drop of water on it and transfer a small piece of the peel. जो पूरी पील है वो बड़ा छिलका होगा, पर माइक्रोस्कोप के नीचे आप इतना बड़ा नहीं रख सकते, तो आप क्या करोगे, इससे एक पीस काटोगे छोटा सा और उसको ट्रांसफ़र कर दोगे उस स्मॉल पीस को उसके अंदर, उस स्लाइड के ऊपर। Make sure that the peel is perfectly flat on the slide. और बेसिकली जो पील होनी चाहिए ना वो एकदम फ्लैट होनी चाहिए, ठीक है, ताकि आप अच्छे से देख सको उसको। जब माइक्रोस्कोप के नीचे रखें तो हमें अच्छे से देखें। Now we put a drop of safranin solution on the piece followed by cover slip. देखो यहाँ पे जो सेफ्रेनिन की बात की मैंने आपको बताया ना कि स्टेन क्या होते हैं, कलर होते हैं जो ऑर्गेनलीज और बेसिकली लिविंग सेल्स को कलर कर सकें। ये देखिए, तो ये बेसिकली क्या है, सेफ्रन, सेफ्रेनिन क्या है, स्टेन है, ठीक है। क्या है यहाँ पे, एस टी, लगता है आज आधा लेक्चर तो ये लिखने में ही चला जाएगा, नहीं हो गया, बहुत ही गंदा <clears throat> बहुत ही शानदार तरीके से गंदा लिखा है मैंने, पर आप समझ जाओ कि ये क्या लिखा हुआ है, स्टेन, है ना। और आप अच्छे से लिख लेना, मैं इसको मिटा देता हूँ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मेरी राइटिंग वैसे बहुत अच्छी है पर <clears throat> कभी-कभी वो ख़राब हो जाती है। अच्छा, on this, uh, on this piece followed by cover slip. और उसके बाद क्या करेंगे हम, स्लाइड को जो बेसिकली अपन ने जहाँ पर वो रखा हुआ है अनियन का पील का छोटा सा टुकड़ा, उसको कवर कर देंगे सेफ्रनिन डालने के बाद, ठीक है। अब take care to avoid air bubbles while putting the cover slip. Basically जब कवर स्लिप लगाते हैं ना तो वैक्यूम मतलब उससे में बिल्कुल एयर नहीं जानी चाहिए। अगर एयर बबल चला जाएगा तो फिर जो आप माइक्रोस्कोप के नीचे देखोगे उसको तो आपको अच्छे से नहीं दिखेगा। While putting the cover slip with the help of mounting needle, और बेसिकली हम किसकी मदद से लगाएंगे, माउंटिंग निडल की मदद से लगाएंगे। Ask your teacher for help, और टीचर्स तो होते हैं आपकी हेल्प के लिए, तो आप उनसे पूछ सकते हो।
We have prepared a temporary mount of onion peel. Basically ना हम लोगों ने क्या बनाया, टेम्प्रेरी स्लाइड या टेम्प्रेरी माउंट बनाया है अनियन पील का, ठीक है। बेसिकली जो स्लाइड्स होती है ना लैब्स में, वो दो तरह की होती हैं। एक होती है कि आपने तुरंत बनाया, तुरंत देखा और फेंक दिया, वो कहलाती है टेम्प्रेरी माउंट या टेम्प्रेरी स्लाइड। और एक होती है परमानेंट स्लाइड, मतलब आप उसमें प्रिजर्व करके रख सकते हो, आप कभी भी देखोगे उस स्लाइड को वैसे ही दिखेगी। उसको बनाने की मेथड थोड़ी अलग होती है। We can observe this slide under low paper, low power followed by high powers of a compound microscope. Basically हम ना इसको कंपाउंड माइक्रोस्कोप, जो सिंपलेस्ट माइक्रोस्कोप है उसको बोल, क्या बोलते हैं बेटा अपन, कंपाउंड माइक्रोस्कोप बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली हम ना कंपाउंड माइक्रोस्कोप की हेल्प से क्या कर सकते हैं, इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, ठीक है। और जो हमारा कंपाउंड माइक्रोस्कोप है, ठीक है, वो उसमें क्या क्या होता है उसका बेसिक स्ट्रक्चर दिया हुआ है। और ना अब आप सोचोगे कि सर हमको माइक्रोस्कोप के बारे में क्यों बता रहे हैं, भाई माइक्रोस्कोप है तभी तो पहली बार माइक्रोस्कोप बनाया था रॉबर्ट हुक ने अपना, तभी तो पहली बार cell को देख पाया, ठीक है। उसके बाद हमारे पास माइक्रोस्कोप है, इसीलिए अपन लोग अनियन पील को देख पा रहे हैं। उसके बाद माइक्रोस्कोप जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की स्टडी करने के लिए, ठीक है। और दूसरी बात ना, माइक्रो, अ, अगर माइक्रोस्कोप नहीं होता तो हमको वो दुनिया जो हम अपनी नॉर्मल आंखों से नहीं देख पाते, वो हम उसके बारे में हम कभी जान ही नहीं पाते, ठीक है। वो हम जान रहे हैं, उसका रीज़न क्या है, माइक्रोस्कोप। तो अब ऐसा नहीं कि यार इन लोगों ने तो माइक्रोस्कोप डिस्कवर कर दिया तो हम लोगों को cell भी पढ़ना पड़ रहा है, आगे बहुत सारी चीज़ें पढ़नी पड़ रही हैं, तो गलत हुआ, माइक्रोस्कोप को मारो जिसने उसको बनाया, <laughs> नहीं नहीं उसको मारो मत। अ, देखो यार उसने इतनी अच्छी डिस्कवरी की है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ना आपको एक चीज़ और बता रहा हूँ, चलो माइक्रोस्कोप के बारे में बात निकली है तो एक और टाइप का माइक्रोस्कोप होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। तो ये तो हम बाहर बाहर का पढ़ रहे हैं cell के, वो किसके कारण पढ़ पा रहे हैं, इसके कंपाउंड के। लेकिन जब अपन cell के अंदर के cell ऑर्गेनेलीज के बारे में पढ़ते हैं, वो किसके कारण पढ़ पा रहे हैं, वो हम पढ़ पा रहे हैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के। और मेरी राइटिंग बहुत अच्छी है तो मैं लिख के आपको बताऊंगा नहीं कि किसने बनाया था पहली बार अपना इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, पर मैं बोल के बता देता हूँ। वो बनाया था नॉल एंड रस्का ने, K N O L L Knoll, A N D and R U S K, ठीक है, याद रखना आप लोग। अच्छा है, what do we observe as we look through the lens. Basically अपन जब माइक्रोस्कोप से देखेंगे तब हमें क्या देखने को मिलेगा, can we draw the structure that are able that we are able to see through the microscope. तो हम अब ड्रॉ करेंगे एक ऑब्जर्वेशन शीट के ऊपर, शीट के ऊपर। देखो मैं ना सीट और शीट, वैसे मैं हमेशा शीट ही बोलता हूँ, पर अभी पता नहीं कैसे साल लग गया, बट लीव इट। हमारा मकसद ये है कि हम किसके बारे में बात करें, हम उसके बारे में बात करें जो हमने देखा था माइक्रोस्कोप के नीचे। तो हमको जो देखने वाला स्ट्रक्चर है वो देखने वाला स्ट्रक्चर है। और ये पॉसिबल कैसे हुआ कि हम देख पा रहे हैं? ये हम स्टेन के कारण हुआ, जो हमने स्टेन लिया था, और वो स्टेन का नाम क्या था? सेफ्रेनिन। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेन है। ओके, और, और हम लोगों को क्या दिख रहा है यहाँ पे? सेल दिख रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पे बीच में जो दिख रहा है वो क्या है? NUCLEUS. क्या दिख रहा है? प्रोमिनेंट NUCLEUS. ठीक है, ये जो चीज़ है ना, ये, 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 ये जो मैंने थोड़ा सा बड़ा कर किया, इसको हम क्या बोलते हैं? NUCLEUS. ठीक है, आगे हम पूरा पढ़ने वाले हैं कि बेसिकली NUCLEUS क्या होता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ओके, इसका फंक्शन क्या होते हैं, करता क्या है। चलो, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये देखो, अ, NUCLEUS बाहर निकल के आ गया क्या? नहीं, ये बेसिकली वो डॉट्स हैं जहाँ मैंने हाईलाइट किया था, और मुझे भी नहीं पता ऐसा क्यों हो रहा है कि बाहर निकल के आ रहे हैं, बट नो इशू, हम इन्हें रब कर देंगे और the show must go on. तो हम पढ़ते हैं। We can try preparing temporary mounts of peels of onions of different sizes. What do we observe? Do we see similar structure और डिफरेंट स्ट्रक्चर? बेसिकली ना, तुम कितना भी बड़ा, अ, पील लो, ठीक है, उसके बाद कोई भी अनियन हो, कितना भी बड़ा अनियन हो, किसी भी अनियन की पील लो और तुम ऑब्जर्व करोगे तो तुमको ये सेम स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे। याद रखना, कैसे देखेंगे? सेम। तो यहाँ पे मैं अपनी सुंदर सी हैंड राइटिंग में लिख देता हूँ yes, Y E S, yes yes, we observe the same structure. और डिफरेंट साइज का लोगे तो भी हमको इसी साइज के स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे। ये बात हमेशा क्या रखेंगे आप याद, ठीक है। अब हम जानेंगे कि ये स्ट्रक्चर्स हैं क्या, what are these structures. Okay, what are these structures? These structures look similar to each other. Together they form a big structure like an onion bulb. ठीक है, बेसिकली ना ये सारे के सारे स्ट्रक्चर सिमिलर से दिख रहे हैं हमको, और ये जब साथ में मिल जाते हैं तब क्या फॉर्म करते हैं? बड़ा structure. We find from this activity that onion bulbs of different sizes have similar small structure visible under a microscope. Basically तुम इस एक्टिविटी को जब परफॉर्म करोगे आप, तब आपको कितना भी बड़ा अनियन हो, कितना भी छोटा अनियन हो, अनियन पील को जब आप माइक्रोस्कोप के नीचे रखोगे, अच्छा उसके लिए पहले आपको बताओ क्या डालना पड़ेगा, उस पर स्टेन डालना पड़ेगा, जिसका नाम क्या था? सेफ्रेनिन, है ना। और जब आप उसको ऑब्जर्व करोगे तो आपको यही सेम स्ट्रक्चर दिखने वाले हैं, same to same. The cells of the onion peel will all look the same regardless of size of the onion they came from. कहीं से भी आ जाएं, को-, कोई से भी साइज का अनियन हो, कितना बड़ा कितना ही छोटा, है ना, कितना भी बड़ा कितना ही छोटा, बट साइज जो रहेगा, हम जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं सेल्स का, वो कैसा रहेगा? सेम।
These small structures that we see are the basic building units of the onion bulb. Basically जो स्ट्रक्चर हमने देखा, चलिए एक बार और देखते हैं। बेसिकली ये देखो, ये दिख नहीं रहा तुमको, ऐसा लग रहा है ये ईंटों जैसा है ना, या बेसिकली ऐसा लग रहा है कि ये बहुत सारे एक दूसरे के साथ जुड़े हैं तब जाके एक बड़ा स्ट्रक्चर तैयार हो रहा है। तो इनमें से अगर हम एक को उठा लें तो हम इनको क्या बोलेंगे, किसी भी एक को अगर हम ये वाला हमने मान लो ये वाला ले लिया, ठीक है, ये तो ये बेसिकली क्या हो गया, ये कहलाएगी basic building unit of Indian, हमारा अनियन बल्ब, ठीक है। मेरा इंडियन निकल गया, हाँ तो हमें देश से प्यार है इसलिए देश का नाम हमारे ज़ुबान पर ज़्यादा रहता है। तो सोच रहे हो अच्छा संभाल लिया सर, कुछ भी मुंह से निकल गया आपके तो आप संभाल रहे हो देश का वास्ता देके, पर चलो कोई नहीं। हाँ तो हम अपने टॉपिक पे वापस आते हैं। तो वी फाइंड दिस एक्टिविटी, तो मैंने आपको बता दिया सिमिलर, और हम बोलते हैं ना the cells of the onion peel will look like the same regardless, ये भी मैंने आपको बता दिया, चाहे कितना भी बड़ा कितना भी छोटा अनियन हो। The small structure that we see are the basic building block of the onion blocks, onion bulb, ठीक है। अच्छा, these structure are called cells, और इन्हीं स्ट्रक्चर्स को हम क्या बोलते हैं बेटा, सेल्स। क्या बोलते हैं, सेल्स। और आपको, और आपको एक बात बता दूं, चाहे कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, चाहे वो प्लांट हो या एनिमल हो, सबके लिए जो बेसिक बिल्डिंग यूनिट है वो क्या है, सेल। क्या है, सेल, ठीक है। Not only, not only onions but all the organisms that we observe around are made up of cell. सिर्फ अनियन की बात नहीं कर रहे हैं हम, प्लांट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। चाहे वो कोई सा भी प्लांट हो, कोई सा भी एनिमल हो, कोई सा भी ह्यूमन बीइंग हो, सबको बनाने वाली यूनिट का नाम क्या है बेटा, सेल, ठीक है। देखो चैप्टर का नाम ही क्या था, the unit of life. और अब हमको मालूम चल गया, वो आंसर मिल गया कि यूनिट ऑफ लाइफ क्या है, सेल। और हम अभी आगे पढ़ते जाएंगे और प्रूफ करते जाएंगे कि कैसे एक सेल लाइफ को सस्टेन करने वाली एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करता है, ठीक है। और आपको दिमाग में अगर कोई शक हो अभी कि सेल सच में, अ, यूनिट है या नहीं लाइफ की, तो वो भी दूर हो जाएगा, ठीक है। However, there are also single cells that live on their own. और कुछ ऐसे सिंगल सेल भी होते हैं जो सिर्फ, मतलब वो बोलते हैं हम अकेले ही काफ़ी हैं, मतलब हमें एक ही सेल है, वही हमारी पूरी बॉडी के, वही हमारी पूरी लाइफ के फंक्शन कर लेता है, हमें और किसी की ज़रूरत ही नहीं है। एग्जाम्पल क्या, बैक्टीरिया, ठीक है। एग्जाम्पल क्या, पैरामीशियम। एग्जाम्पल क्या, अमीबा, ठीक है। आप जानते हो मेरी राइटिंग बड़ी सुंदर है तो मैं लिखूंगा तो नहीं, पर आपने सुन लिया क्या क्या बोला मैंने, एग्जाम्पल ऑफ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। और एक चीज़ और देखो, नंबर ऑफ सेल के बेसिस पे ना हम लोगों ने ऑर्गेनिजम्स को डिवाइड करके रखा है, ठीक है, यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर। यूनी का मतलब होता है वन, ओके, और मल्टी का मतलब होता है मैनी। तो जो एक सेल से मिलके बना हो वो यूनिसेलुलर, जो बहुत सारे सेल से मिलके बना हो वो मल्टी सेलुलर। समझ गए बात को, बढ़ जाऊं आगे, ठीक है।
Cells were first discovered by Robert Hooke in 1665। और एक चीज़ और बता दूं, देखो जो ये ब्लॉक में लिखा रहता है ना मोर टू नो, ये इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है बेटा, इसको आप हमेशा अपने दिमाग में रखा करो, है ना। और एक चीज़ और, अगर कोई बोले ना साइंस आपसे कि रटने वाला सब्जेक्ट है, तो आप उसको बोलना या तो आपको साइंस आता नहीं है, ठीक है, और दूसरी बात क्या बोलोगे, या तो आपको साइंस आता नहीं है, ठीक है ना। अगर जिसको साइंस सच में आता है, जिसने साइंस को समझा है, वो कभी नहीं बोल सकता कि रटने वाली चीज़ है। हाँ, कुछ चीज़ें, कुछ इन्फॉर्मेशन आपको याद करनी पड़ती, पर वो तो आपको मैथ्स में भी करनी पड़ती, वो तो आपको फिजिक्स में भी करनी पड़ती, हर एक जगह पे करनी पड़ती। फिजिक्स भी वैसे साइंस का ही पार्ट है, केमिस्ट्री भी साइंस का ही पार्ट है, बट मैं आपको बोल रहा हूँ कि साइंस हमेशा ही समझने वाला सब्जेक्ट है, उसे रटने की कोशिश मत करो। जितना ज़्यादा समझ, समझोगे उतना ज़्यादा दिमाग में क्लैरिटी आएगी और उतना मन लगेगा पढ़ाई में। समझ रहे हो बात को? और हमेशा पढ़ाई इसलिए मत करो कि मार्क्स, मार्क्स के पीछे भागना है। मुझे ना उन लोगों से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है जो बोलते हैं कि यार मा-, मार्क्स के पीछे भागो। यार मार्क्स इंपॉर्टेंट है, मुझे पता है इंपॉर्टेंट है, ठीक है। टॉप के कॉलेजेस में, अ, मिलता उन्हीं को एडमिशन है जिनकी अच्छी रैंक आती कॉम्पिटिटिव में, जिनके बोर्ड्स में अच्छे मार्क्स होते हैं। बट वो जिन लोगों के आते हैं ना, वो कभी मार्क्स के पीछे नहीं भाग रहे होते, वो नॉलेज के पीछे भाग रहे होते हैं, वो चीज़ों को समझने के पीछे भाग रहे होते हैं। अगर वो भी रटने लग जाएंगे तो वो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। और आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए अगर आपको कुछ अच्छा एग्जाम निकालना है या कुछ अच्छा परफॉर्म करना है अपनी लाइफ में, तो आई बात समझ, है ना। और हमारा मेन मोटिव एग्जाम निकालना नहीं होना चाहिए, हम कुछ भी कर रहे हो तो नहीं होना चाहिए। बेसिकली तुम ये सोच के पढ़ो कि कल को कोई छोटा बच्चा तुमसे कुछ सवाल पूछे ना, जैसे तुम नाइन्थ में हो अभी, बाद में नाइन्थ पास करके निकल जाओगे, टेंथ में जाओगे, तुम्हारा कोई जूनियर तुमसे नाइन्थ क्लास का कुछ पूछ ले तो तुम्हें बनेगा नहीं, तो तुम्हारी बेइज्जती होगी कि नहीं होगी, कैसा लगेगा कि यार मैंने तो कुछ अपनी लाइफ में किया ही नहीं, है ना, क्या कर रहा था मैं नाइन्थ क्लास में, कुछ नहीं। तो इसलिए पढ़ने पर फोकस करो। हम्म। Cells were first discovered by Robert Hooke in 1665. He observed the cells in a cork, cork slice with the help of a primitive microscope. ठीक है, तो हम रॉबर्ट हुक के बारे में जानते हैं। सोचो रॉबर्ट हुक बहुत महान साइंटिस्ट थे, अगर रॉबर्ट हुक नहीं होते ना तो आज हम लोगों को सेल्स के बारे में पता नहीं चलता। आप बोलोगे सर कोई और खोजता, हाँ सही बात है, तो हम रॉबर्ट हुक के बारे में नहीं पढ़ रहे होते, ठीक है। बट रॉबर्ट हुक बहुत इंपॉर्टेंट थे क्योंकि उन्होंने सबसे पहले क्या डिस्कवर कर दिया, सेल। और एक चीज़ और बता दूं आपको, जो उन्होंने सेल डिस्कवर किया वो लिविंग नहीं था, उन्होंने बेसिकली सेल वॉल डिस्कवर की थी। क्या डिस्कवर की थी? Cell wall. अब हम अगले चीज़ के बारे में पढ़ते हैं। Leeuwenhoek 1674 with the improved microscope discovered the free living cells in the pond water for the first time. ठीक है, जो ल्यूवेनहॉक है ना, उन्होंने सबसे पहले पता है क्या डिस्कवर कर दिया था? उन्होंने सबसे पहले लिविंग cell डिस्कवर कर ली थी, ठीक है। कहाँ पे? पॉन्ड वाटर में करी थी। और मैं आपको बता दूं कौन सी cell डिस्कवर की थी, कौन सी लिविंग cell डिस्कवर की थी। इन्होंने पॉन्ड वाटर में आरबीसी डिस्कवर की थी। क्या की थी? आरबीसी। फिर मैं अपनी नहीं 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 sorry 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 RBC तो इन्होंने डिस्कवर की थी, बट वो पॉन्ड वाटर में नहीं की थी। इन्होंने जो डिस्कवर किया था पॉन्ड वाटर में वो था बैक्टीरिया। क्या डिस्कवर किया था मेरे प्यारे बच्चों? बैक बैक्टीरिया। आप जानते हो मेरी राइटिंग कितनी सुंदर है, तो मैं आगे नहीं लिखने वाला, है ना, क्योंकि यार मैं नहीं चाहता मेरी राइटिंग को किसी की नज़र लगे, तो है ना, तो इसलिए नहीं लिखूंगा। बट अच्छा, क्या डिस्कवर किया था? बैक्टीरिया। और इन उनके ज़माने में ना उसको बैक्टीरिया नहीं बोलते थे, वो उसको बोलते थे वाइल्ड एनिमल क्यूल्स। क्या बोलते थे? Wild animal cules, W I L D wild, A N I M A L C U L E S, wild animal cules नाम लेता, ठीक है। उसके बाद स्पर्म की बात करो आप, डब्ल्यू बी सी की बात करो आप, आर बी सी की बात करो आप, जो भी लिविंग cell की बात करो आप, ओवम की बात करो आप, सब किसने डिस्कवर करे थे? अपने ल्यूवेनहॉक ने। लेकिन जो इन्होंने पहला फ्री लिविंग cell डिस्कवर किया था वो क्या था? पॉन्ड वाटर में, वो था एक बैक्टीरिया, और उसको नाम क्या दिया था? वाइल्ड एनिमल क्यूल। कोई शक नहीं? बढ़ जाऊं आगे, ठीक है। और आपको चलो अच्छा एक चीज़ और बताता हूँ, ठीक है। हमको क्या लगता है कि ना अगर हमें ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना है तो हमारा पहले से बड़ा होना ज़रूरी है, मतलब हमारे पास पैसा होना चाहिए, पावर होना चाहिए, होना चाहिए, वो होना चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बट ल्यूवेनहॉक जो थे वो तो एक साइंटिस्ट भी नहीं थे। हाँ, आपको जान के आश्चर्य होगा कि वो एक साइंटिस्ट भी नहीं थे, ठीक है। वो क्या थे? वो बेसिकली अपने अंकल के साथ रहते थे और ना, अ, उन्हों और उनके लिए, और उनके अंकल बैरिस्टर थे, लॉयर थे बेसिकली, तो उनके लिए कुछ कुछ काम करते थे और अपने फ्री टाइम में एक जनरल स्टोर संभालते थे। और उस जनरल स्टोर पे लोग कम आते थे, तो ल्यूवेनहॉक को लेंस बनाने का शौक था, हाँ लेंस बनाने का। तो ना उन्होंने लेंस को बना बना के बना बना के ऐसा कॉम्बिनेशन तैयार कर लिया कि उन्होंने एक माइक्रोस्कोप बना डाला जो कि ज़्यादा पावर वाला था। किसकी कंपैरिजन में? रॉबर्ट हुक के कंपैरिजन में। और उन्होंने पॉन्ड वाटर, अ, में खोज दिया क्या? बैक्टीरिया। उसके बाद वो रुके नहीं, फिर उन्होंने ब्लड देखा, फिर सीमेन देखा, फिर ओवम देखा, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने देख डाली। It was Robert Brown in 1831। और एक और चीज़ इंपॉर्टेंट इंसान आता है, रॉबर्ट ब्राउन, ठीक है। उन्होंने क्या खोजा था? NUCLEUS. और ईयर कौन सा था? 1831। कौन सा ईयर था? 1831, ठीक है।
1831 NUCLEUS डिस्कवर किया था रॉबर्ट ब्राउन ने। उसके बाद आए परकिंजे, ठीक है। In 1839 coined the term protoplasm for the fluid substance in the cell. अच्छा, अब एक चीज़ बात करते हैं, जो cell होता है ना cell, उसके अंदर एक फ्लूइड भरा होता है, उसको हम बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म। क्या बोलते हैं? प्रोटोप्लाज्म, ठीक है। और प्रोटोप्लाज्म के लिए एक हम लोग लाइन यूज़ करते हैं, वैसे वो पहली बार हमने नहीं करी थी, वो लाइन पहली बार करी थी एक साइंटिस्ट थे, उनका नाम था हक्सले। क्या नाम था? हसले नहीं बेटा, <laughs> Huxley, H U X L E Y, H U X L E Y. क्या बोल रहे हो सर? जब तक आप लिखोगे तब तक हम टेंथ में आ जाएँगे। अरे नहीं यार, जल्दी लिख देता हूँ, ठीक है। तो ना हक्सले, ठीक है, और बहुत ही सुंदर लग रहा है इसलिए मैं इसको मिटाऊँगा। तो समझ गए ना, हक्सले। उन्होंने क्या वर्ड यूज़ किया था? उन्होंने <clears throat> उन्होंने बेसिकली वर्ड नहीं यूज़ किया था, उन्होंने लाइन यूज़ की थी कि protoplasm is the physical basis of life. क्या बोला था? Protoplasm is the physical basis of life. Very good. और परकिंजे ने 1839 के अराउंड कौन सी टर्म कॉइन की थी? वो थी प्रोटोप्लाज्म, ठीक है। P for Purkinje, P for proto-, protoplasm. अच्छा, The cell theory that all the plants and animals are composed of cells and the and that the cell is the basic unit of life was presented by two biologists, Schleiden and Schwann. अच्छा, इसके बाद एक बहुत ही अहम चीज़ आती है, ठीक है। वो अहम चीज़ क्या है मैं आपको बताता हूँ, वो है cell थ्योरी। क्या है मेरे प्यारे बच्चों? Cell theory, ठीक है। और इसको हाईलाइट ही करते हैं यार, लाइन खींच के ना इसको छोटा नहीं करेंगे, ठीक है, मतलब इसका वजन रहने देते हैं। तो क्या आती है? Cell theory. इन्होंने बताया cell थ्योरी देकर, किसने? श्लीडेन और शॉन दोनों ने। श्लीडेन जो थे दोनों, अ, देखो श्लीडेन और शॉन दोनों ही क्या थे? बायोलॉजिस्ट थे। और कौन से ईयर? श्लीडेन ने अपनी बात प्रपोज की थी 1838 में और शॉन ने अपनी बात प्रपोज की थी 1839 में, ठीक है। इन दोनों ने मिलके बताया कि जो प्लांट्स और एनिमल्स हैं वो दोनों ही किससे मिलके बने होते हैं? Cell से मिलके बने होते हैं। और cell को ही हम क्या बोलते हैं? Basic unit of life. क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं cell को? Basic unit of life, ठीक है। अच्छा, the cell theory was further expanded by Virchow, ठीक है। Cell थ्योरी, cell थ्योरी को आगे बढ़ाने वाले साइंटिस्ट कौन थे? विरकोव थे। और ये जो विरकोव हैं बेसिकली रुडोल्फ विरकोव थे। कौन थे? रुडोल्फ विरकोव, ठीक है। और उनका ईयर क्या था? 1855। और श्लीडेन और शॉन बड़े महान थे, इसलिए इन दोनों को हम हाईलाइट जरूर करेंगे। अच्छा, by suggesting that all cells arise from pre existing cells. अच्छा देखो, जो हमारे श्लीडेन अंकल थे और शॉन अंकल थे, इन्होंने ये तो बता दिया cells are the basic unit of life and all the, uh, animal और प्लांट्स आर कंपोज्ड ऑफ सेल्स, ठीक है।
बट ये ये नहीं बता पाए कि पुरा कि जो नए सेल हैं वो आते कहाँ से हैं, उसमें ये फेल हो गए। तो जब भी कोई क्वेश्चन आता है और कोई आंसर देने में फेल हो जाता है तो कोई तीसरा उसका पता लगाता है या कोई ऐसी बात कह जाता है जो आगे सही होती है और आगे मानी जाती है। तो इसको बताने के लिए कौन आए? विरको, है ना, Rudolf Virchow, by suggesting that all cells arise from pre existing cells. और उन्होंने क्या बोला कि जितने भी सेल्स होते हैं वो किससे मिलके बने होते हैं? प्री एग्जिस्टिंग सेल से। किससे मिलके बने होते हैं? प्री एग्जिस्टिंग सेल से, ठीक है। तो ये तीसरा पॉइंट ऐड करने वाले साइंटिस्ट कौन थे? रुडोल्फ विरकोव, आर विरकोव। और कब आए? 1855 में। With the discovery of electron microscope in 1940, याद है मैं जब ऊपर माइक्रोस्कोप देखा था मैंने आपको कुछ कहा था, मैंने कहा था कि माइक्रोस्कोप बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके भी जो पापा हैं, है ना, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, मतलब जो इससे भी ज़्यादा एक लाख गुना जूम कर सकते हैं, और उसको बनाने वाले साइंटिस्ट कौन थे? नॉल और रस्का, ये भी बताया था। और हाँ, तो जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप डिस्कवरी थी वो 1940 में हुई थी, और उसी के कारण ये पॉसिबल हो पाया कि हम ऑब्जर्व कर सकें कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर जो कि सेल के अंदर हैं और उसकी, है ना, उन्हें हम क्या बोलते हैं, cell organelle. Complex structure of cell को हम कर सकें, सेल को और जूम करके देख सकें कि सेल के अंदर क्या क्या मिलता है। साथ में जो सेल, सेल के बाहर की सेल मेम्ब्रेन है और जो दूसरे कुछ सेल्स होते हैं जैसे बैक्टीरियल सेल और प्लांट सेल, इनमें सेल वॉल होती है, उनके स्ट्रक्चर को भी पढ़ सकें। वो किसके कारण हेल्प हुआ? वो हुआ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के कारण, ठीक है। और आपको ये भी पता है अब कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बनाया किसने था? वो बनाया था नॉल और रस्का ने, ठीक है। कोई शक मेरे ख्याल से बिल्कुल नहीं होगा। तो बढ़ जाएँ आगे, ठीक है, तो बढ़ते हैं। अच्छा, the invention of magnifying lens led to the discovery of the microscopic world. Basically जैसे ही मैग्नीफाइंग लेंस आया उसके कारण ही <clears throat> हम जो वर्ल्ड, जो, जो हम लोग आंखों से देख नहीं पा रहे थे वो हमारे सामने आ गया, ठीक है। अच्छा, तो अब हम आगे का पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तब तक के लिए आप मेहनत करते रहें, पढ़ाई करते रहें और याद रखें कि पढ़ना बहुत ज़रूरी है। पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, ठीक है। और अपने मम्मी पापा का ख्याल रखो, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।